हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ ऑफ सितंबर यानी आज जो एनक्यूटी हुई है उसमें जो स्लॉट में क्वेश्चन पूछे गए हैं coding क्वेश्चन, वो हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या है, गिवन अ स्ट्रिंग एस, ठीक है, हमें एक स्ट्रिंग इनपुट में लेनी है consisting of star and hash, ठीक है, स्ट्रिंग कैसी होगी, स्टार और हैश होंगे उस स्ट्रिंग में, और ठीक है लेंथ ऑफ स्ट्रिंग जो है वो वेरिएबल हो सकती है, मतलब चेंज हो सकती है कुछ भी, ठीक है, मतलब सिक्स लेंथ की, सेवन लेंथ की, वो हमें कुछ कंसिडर नहीं करना, हमें सिंपली क्या करना है तो हमें स्ट्रिंग को इनपुट ले लेना है। हमारा टास्क क्या है, देखो, the task is to find the minimum number of star and hash to make a valid string, ठीक है, हमें वैलिड स्ट्रिंग बनानी है। अब देखो यहाँ पे फोकस करने वाली बात जो है वो यहाँ पे है, the string is considered valid if the number of star and hash are equal. अगर दोस्तों स्ट्रिंग में स्टार की जो संख्या है यानी स्टार का जो काउंट है और हैश का जो काउंट है वो अगर दोनों सेम है तो वो स्ट्रिंग हो जाती है वैलिड, ठीक है। और देखो हमें ये भी बताया है star and hash can be at any position of string, मतलब हमारी स्ट्रिंग किस तरह से भी हो सकती है। यानी देखो यहाँ पे स्टार हैश स्टार हैश, इस तरह से कैसी भी हमारी स्ट्रिंग जो है वो हो सकती है, ये हमें बताया है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है नीचे हमें कुछ दिया है वो हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे जो नोट दी है वो देख लेते हैं। तो देखो the output will be positive और निगेटिव, ठीक है, आउटपुट या तो पॉजिटिव होगा या निगेटिव होगा या फिर हमारा जीरो भी हो सकता है, ठीक है। जीरो कब होगा ये भी हम लोग देख लेते हैं, based on number of stars and hash in input string, ठीक है, हमारी जो इनपुट स्ट्रिंग है उसके हिसाब से जो है हमारा आउटपुट आएगा। अब देखो अगर स्टार की जो काउंट है, यहाँ पे मैं अच्छे से लिखता हूँ, अगर काउंट ऑफ स्टार जो है वो ग्रेटर देन है काउंट ऑफ हैश तो हमारा जो आउटपुट है वो पॉजिटिव आना चाहिए, ठीक है, ये हमें बताया है। और यहाँ पे दूसरी कंडीशन दी है, अगर काउंट ऑफ हैश ज़्यादा है, ठीक है, सिंपल सी बात है, अगर काउंट ऑफ स्टार बड़ा है तो पॉजिटिव वैल्यू आती है, इसका उल्टा अगर काउंट ऑफ हैश बड़ा है स्टार से तो हमारी वैल्यू क्या आनी चाहिए, निगेटिव आनी चाहिए, सिंपल सी बात है। और दोस्तों अगर दोनों सेम है, काउंट ऑफ हैश और काउंट ऑफ स्टार दोनों अगर इक्वल है, ठीक है, तो उस केस में हमारा आउटपुट क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, ये हमें बताया है। दोस्तों इसके ऊपर से ये दिए हुए कंस्ट्रेंट के हिसाब से जो है हमें क्वेश्चन जो है हमारा सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पे हमें इनपुट दिया है एक टेस्ट केस दी है, देखो यहाँ पे टेस्ट केस क्या है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हैश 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 और देखो तीन स्टार है आगे, तो यहाँ पे तीन स्टार्स है। तो देखो यहाँ पे मैं अगर स्टार का काउंट करूँ तो देखो काउंट ऑफ स्टार्स कितना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वन टू थ्री, तो थ्री है। और अगर मैं काउंट ऑफ हैश देखूँ, ठीक है, काउंट ऑफ हैश देखूँ तो वो कितना है, यहाँ पे वो भी देखो वन टू थ्री है, दोनों इक्वल है। इसका मतलब हमारा आउटपुट क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो इस हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग काउंट ऑफ, यहाँ पे देखो हम लोग क्या करने वाले हैं प्रोग्राम में, हम लोग सिंपली लिखने वाले हैं count of star minus count of, ठीक है, हैश करने वाले हैं। तो देखो इस एक स्टेटमेंट की वजह से जो है हमारी जो ये तीनों कंडीशन जो है वो एकदम अच्छे से फिट हो जाएगी। किस तरह से, अब देखो अगर देखो count of star equal to count of hash है, यानी इस केस में तो देखो थ्री माइनस थ्री हमारा आउटपुट जीरो आ गया। चलो अब दूसरी केस कंसिडर करते हैं। यहाँ पे देखते हैं, मान लो जो हैश का काउंट है वो चार है और हमारा जो स्टार्स है वो दो है, ठीक है। ये फर्स्ट टेस्ट केस थी, ये सेकेंड थी। तो देखो यहाँ पे मैं अगर काउंट ऑफ हैश निकालूंगा तो वो कितना आएगा, वो आएगा फोर, और काउंट ऑफ स्टार निकालूंगा तो वो कितना आएगा, वो आएगा टू। अब देखो जो हमने फॉर्मूला लिखा है उसके हिसाब से देखते हैं, काउंट ऑफ स्टार कितना है two minus count of hash कितना है फोर, तो इसका आउटपुट आना चाहिए माइनस टू। तो देखो हमारे जो कंस्ट्रेंट दिए है वो मैच कर रहे हैं क्या, अगर हैश का काउंट ज़्यादा है, देखो हैश का काउंट ज़्यादा है स्टार से, तो आंसर निगेटिव आना चाहिए। देखो हमारा भी आंसर निगेटिव आ रहा है। और अब रह गई थर्ड वाली टेस्ट केस, जो कि है अगर मान लो हमारे जो स्टार्स है वो हैश से ज़्यादा है, तो देखो यहाँ पे कितने स्टार्स है, काउंट ऑफ स्टार्स में अगर निकालूंगा तो वो कितने हैं, यहाँ पे देखो वन टू थ्री और फोर है। और काउंट ऑफ हैश अगर निकालूंगा तो वो कितने हैं, वो है थ्री। अगर मैं यहाँ पे count of star minus count of hash करूंगा तो वैल्यू आ रही है वन, यानी पॉजिटिव वैल्यू आ रहे हैं। चलो ऊपर देखते हैं, देखो अगर काउंट ऑफ स्टार ज़्यादा है हैश से तो वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए। देखो हमारी वैल्यू जो है पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब हमारा जो ये वाला फॉर्मूला है वो एकदम अच्छे से फिट बैठ रहा है। तो हमें सिंपली करना क्या है, करना क्या है तो हमें एक स्ट्रिंग को जो है इनपुट लेना है। स्ट्रिंग एक हम लोग क्या करेंगे, उसे इनपुट ले लेंगे और इनपुट लेने के बाद हम लोग क्या करेंगे, काउंट ऑफ स्टार काउंट कर लेंगे और काउंट ऑफ हैश जो है वो भी काउंट कर लेंगे। और एंड में जो है हम लोग क्या करेंगे, काउंट ऑफ स्टार माइनस काउंट ऑफ हैश को प्रिंट कर देंगे और यही हमारा जो है वो आउटपुट बन जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया समझ में आ गया होगा। चलिए अब इसका कोड देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लेके चलता हूँ आपको वी एस कोड में। यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या किया है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक स्ट्रिंग को यहाँ पे इनपुट लिया है, ठीक है। स्ट्रिंग एस है हमारी स्ट्रिंग का नाम, और गेट लाइन की मदद से मैंने स्ट्रिंग को इनपुट लिया है, ठीक है। गेट लाइन की मदद से हम लोग इस तरह से इनपुट लेते हैं, ठीक है। अब देखो मुझे स्टार का काउंट करना है, इसलिए मैंने क्या किया है, स्टार नाम से वेरिएबल बनाया है, और मुझे हैश का काउंट करना है, इसलिए मैंने हैश नाम से वेरिएबल बनाया है। अब देखो मैंने क्या किया है, स्ट्रिंग में ट्रैवर्स किया है, ठीक है। ये स्ट्रिंग में ट्रैवर्स करने का एक मेथड है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग स्ट्रिंग में ट्रैवर्स कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी तरह से भी मैं इसे लिख सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये जो फॉर लूप है, मैं अपना जो सिंपल तरीका होता है उससे लिखता हूँ। For int, let's say int i equal to zero, i is less than s dot length, string की लेंथ होती है हमारे पास, और हम लोग क्या करेंगे, आई प्लस प्लस करेंगे। और देखो यहाँ पे हम लोग ये करली ब्रैकेट लगा देते हैं, ठीक है। जो हम लोग सिंपल नॉर्मल कोड करते हैं वो यहाँ पे कर दिया। पिछला वाला भी अगर आपने किया तो वो भी चल जाएगा, ठीक है, वो आसान तरीका है करने का, तो यहाँ पे मैंने कर दिया। अब देखो यहाँ पे अंदर मैंने लॉजिक क्या लगाया है, अगर देखो अगर एस ऑफ आई, ठीक है, एस ऑफ आई अगर स्टार हैश है तो हैश की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, अगर एस ऑफ आई स्टार है तो स्टार की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी। एंड में मेरे पास जो है हैश और स्टार का काउंट आ जाएगा, और जैसे ही काउंट आ जाएगा मैं क्या करूंगा, स्टार के काउंट में से हैश का काउंट माइनस करूंगा और वही मेरा आउटपुट बन जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं इसे रन कर देता हूँ। तो सबसे पहले हमें जो टेस्ट केस दिया था वो हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे देखो ये जो स्टार हैश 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 और तीन स्टार है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो देखो हैश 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 और यहाँ पे मुझे थ्री स्टार्स देने हैं, तो इसका आउटपुट हमें जीरो आना चाहिए। देखो हमारा आउटपुट जीरो आ रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, जो हैश है उसका काउंट ज़्यादा डालता हूँ स्टार से, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा आउटपुट कितना आना चाहिए, यहाँ पे देखो चार हैश है और स्टार तीन है, तो मेरा आउटपुट माइनस वन आना चाहिए। देखो माइनस वन आ गया। और अभी मैं सेकेंड डालूंगा कि जो मेरे स्टार्स है वो ज़्यादा होंगे हैश से, तो उस केस में मेरा आउटपुट जो है पॉजिटिव आना चाहिए। यहाँ पे देखो पाँच स्टार है और चार हैश है, इसका मतलब मेरा आउटपुट वन आना चाहिए, जो कि आ रहा है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगर आपको क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको कोई क्वेश्चन आपको पूछना है तो आप लोग हमारे जीमेल से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, जो कि है Tech Blooded twenty twenty at the rate Gmail dot com. और साथ ही साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक तो सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।